Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है, 25 नवंबर से ALP का CBT 1 start हो रहा है और ये 25 से लेकर 29 नवंबर तक चलेगा, यानी कि 5 दिन आपका एग्ज़ाम लगातार चलेगा। एक दिन में 3 शिफ्ट चलेंगी, टोटल 15 शिफ्ट यहाँ पर होने वाली है। तो आज के इस वीडियो में मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाला हूँ, और जो है कि स्टार्टिंग में जिनका पेपर होता है, मान लो कि फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में आपका पेपर होता है, तो क्या आपको बेनिफिट मिलेगा या फिर आपको नुकसान रहेगा। इस बात को लेकर स्टूडेंट के बीच में बहुत कन्फ्यूज़न है। काफ़ी लोगों को लगता है कि स्टार्टिंग में पेपर ईजी आता है तो स्टार्टिंग में हमारा एग्ज़ाम होना चाहिए। कुछ लोगों को इसका उल्टा लगता है कि लास्ट में पेपर आसान होता है। तो ये डाउट आपका इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। बिल्कुल लॉजिकली मैं आपको सारी बातें बताने वाला हूँ। साथ ही मैं Normalization के बारे में भी बात करूँगा कि स्टार्टिंग में जिनका पेपर होता है उन्हें Normalization का ज़्यादा फ़ायदा मिलता है या जिनका पेपर लास्ट में होता है उन्हें ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगा, लास्ट तक आप वीडियो को जरूर देखें और चैनल पर अगर नए हो तो ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए लास्ट मोमेंट पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होती है और इसमें आपकी मदद करता है Testbook. FUTURE OFFICER SALE में अभी आप लोग ईयरली टेस्टबुक पास प्रो मात्र छः सौ पंद्रह रुपये में ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे आप इनकी वेबसाइट पर जाकर परचेज करेंगे और EG10 code का यूज़ करेंगे तो 12% Discount के साथ आपको ये पास मिल जाएगा। सिलेक्शन होने पर 100% रिफंड तो यहाँ से मिलता ही है। साथ ही मैं आपको बता दूँ, सत्तर हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट, सत्रह हज़ार से ज़्यादा previous year test, practice question test, access to pro live test, unlimited re attempt, ये सभी कुछ आपको पास प्रो में मिल जाता है। उसके अलावा मैं बात करूं, अगर आप ALP की तैयारी कर रहे हैं तो CBT 1, CBT 2 और साथ ही साइको की मॉक टेस्ट सीरीज भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। तेरह सौ तिरसठ से ज़्यादा टोटल सेट अवेलेबल हैं। उसके अलावा subjective test, topic wise test सब कुछ आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में यहाँ पर मिल जाते हैं। 20 लाख से ज़्यादा एक्टिव यूजर हैं तो आपको एक्चुअल एनालिसिस भी मिलता है कि आप इस भीड़ में कहाँ पर स्टैंड करते हैं। तो देखो, सबसे पहला जो स्टूडेंट का डाउट है जो मेरे पास कई लोगों ने पूछा कि सर जैसे यहाँ पर 25 तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट है, 25 नवंबर को फर्स्ट डे है एग्ज़ाम का, अगर हमारा एग्ज़ाम फर्स्ट डे में या फिर जो है फर्स्ट शिफ्ट में ही पड़ जाता है तो क्या हमारा पेपर इजी रहेगा या फिर डिफ़िकल्ट रहेगा। तो मैं एक चीज़ आपको क्लियरली बताना चाहूँगा, वैसे तो railway में इसका कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है कि भाई स्टार्टिंग में अगर पेपर रहेगा तो वो ईजी रहना है या लास्ट में पेपर रहेगा तो वो डिफ़िकल्ट ही रहेगा, ऐसा कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं होता है। लेकिन जनरली ऐसा देखा गया है कि जिनका एग्ज़ाम स्टार्टिंग में पड़ता है, फर्स्ट डे में, फर्स्ट शिफ्ट में या फर्स्ट डे के सेकंड थर्ड शिफ्ट में, उनके जो क्वेश्चंस रहते हैं वो थोड़ा सा इजी रहते हैं as compare to last shift. मतलब कि अगर हम 25 नवंबर की शिफ्ट को 29 नवंबर की शिफ्ट से थोड़ा सा कंपेयर करेंगे तो 29 नवंबर वाली में क्वेश्चन कुछ डिफिकल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। ऐसा पास्ट के एग्जाम्स में देखा गया है। और क्योंकि देखो ग्रुप डी के एग्जाम में सबसे ज़्यादा शिफ्ट हुई थी और एनटीपीसी में, तो उस टाइम पर ऐसा देखा गया था कि स्टार्टिंग में क्वेश्चन बहुत नॉर्मल से पूछे जा रहे थे, बट एंडिंग तक जाते जाते क्वेश्चंस का लेवल बहुत बढ़ गया था। तो ऐसा नॉर्मली देखा जाता है, बट इसका फिक्स क्राइटेरिया नहीं है। तो ये तो पहले सवाल का जवाब है कि जिनका एग्जाम पहले पड़ेगा उनको थोड़े से ईजी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं बाद वालों की तुलना में। लेकिन अब दूसरा सवाल ये है कि जिनका एग्जाम पहले पड़ेगा उनको बेनिफिट है या जिनका एग्जाम बाद में पड़ेगा उनको बेनिफिट है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो, अब मान लो एक स्टूडेंट का एग्जाम फर्स्ट शिफ्ट में और फर्स्ट डे में पड़ता है, ठीक है, हालांकि उसके क्वेश्चंस थोड़े से ईजी रह सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा बेनिफिट आगे की शिफ्ट वालों को होता है। क्यों? क्योंकि देखो जैसे 25 नवंबर की ये तीन शिफ्ट हो जाएंगी, इन तीन शिफ्ट के जो क्वेश्चन है वो यूट्यूब पर आ जाएंगे, चैनल्स पर आपको बता दिए जाएंगे, जीके के अलग से, साइंस के अलग से क्वेश्चंस मालूम चल जाते हैं, तो एक पैटर्न का पता लग जाता है। यानी कि first day, first, second, third shift वालों को ये बेनिफिट नहीं मिलता, लेकिन उसके बाद जो एग्जाम देने जाते हैं उनको ये बेनिफिट मिल जाता है, उनको ये मालूम चल जाता है कि भाई मैथमेटिक्स का कौन से टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं या साइंस का किस पोर्शन पर मेजरली फोकस किया जा रहा है। तो थोड़ा सा बेनिफिट मिलता है, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा सा मिल जाता है बेनिफिट, थोड़ा टॉपिक्स का पता लग जाता है कि क्या एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं या कॉमन क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो ये पहले बेनिफिट की बात होगी। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा बेनिफिट। देखो अब जैसे मान लो कि जिनका एग्जाम हुआ 25 नवंबर को, अब इनका मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा पेपर इजी रहेगा as compare to last day, तो अब अगर इनका एग्जाम यहाँ पर थोड़ा सा इजी रहेगा और 29 नवंबर वालों का अगर एग्जाम थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, तो यहाँ पर खेल होता है Normalization का। अब जब इन 15 शिफ्ट का Normalization होगा तो ये Normalization का ज़्यादा बेनिफिट 29 नवंबर वाली शिफ्ट वालों को मिलेगा। क्यों मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लो कि यहाँ पर हम मान लेते हैं एग्जाम्पल 25 का और उसके बाद मान लो आप ये 28 और मान लो 29, ठीक है। अब ये 29 वाली शिफ्ट अगर हार्ड काउंट हो जाती है, बाद में क्वेश्चन, अ, डिफिकल्ट आते हैं, और 25 वाली शिफ्ट इजी काउंट हो जाती है और ये बीच वाली मॉडरेट रह जाती है, तो जब Normalization होगा, ठीक है, मान लो ये मॉडरेट वाली को बेस शिफ्ट मान के Normalization करेंगे तो हार्ड शिफ्ट वालों को ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, उनके मार्क्स ज़्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि Easy Shift वालों के नंबर ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, वो तो ऑलरेडी Easy Shift में बैठे हैं। ये नॉर्मलाइज का मतलब ये होता है कि न्यूट्रल करना, सभी को इक्वल बनाना। तो अगर मॉडरेट के इक्वल लाएंगे तो हार्ड वालों को ज़्यादा नंबर दिए जाएंगे, ईजी वालों को ज़्यादा नंबर नहीं मिलेंगे, बल्कि उल्टा भी हो जाता है, ईजी वालों के कुछ नंबर कट भी जाते हैं। तो ओवरऑल इस वीडियो का सारांश ये है, स्टार्टिंग में अगर फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में आपका पेपर पड़ता है तो आप पैटर्न नहीं जान सकते, ये आपको लॉस होता है। लेकिन फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में या फर्स्ट डे में तीनों शिफ्ट में एग्जाम का लेवल थोड़ा सा ईजी रहता है, लेकिन इसका नुकसान फिर आपको Normalization में देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये है कि एक बेनिफिट एक लॉस के साथ रहते हैं, जिनका स्टार्टिंग में पड़ेगा उनको एक बेनिफिट भी है, एक लॉस भी है, जिनका लास्ट में पड़ेगा उनको भी एक बेनिफिट है, एक लॉस है। तो ये बेसिकली इस पूरी वीडियो का सारांश है। उम्मीद करता हूँ मैं चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझा पाया हूँ। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।